Hello friends, welcome to my channel technical tips. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Chemical Sector की एक सबसे बड़ी कंपनी, सबसे बड़ी यूथ कंपनी को कंपनी के बारे में आपको डिटेल्स देने वाला हूँ। तो मैं आपको उसका फंडामेंटल एंड टेक्निकल एनालिसिस दोनों बताऊंगा, तो आपको पता चले कि फंडामेंटली बाय करना है कि नहीं, और, और अगर फंडामेंटली बाय करना है तो what is the best level to buy and which is on which will be based on the technical analysis purely. तो अगर हम लोग शेयर की बात करें तो डेफिनेटली आज थोड़ा डाउन था, पूरा मार्केट ही डाउन था। अगर हम लोग ईयरली ले तो ओनली वन परसेंट ऊपर है, तो आप सोच सकते हैं कि ये शेयर कुछ भी नहीं दौड़ा है लास्ट वन ईयर में। बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये शेयर अच्छा नहीं है। तो मैं बताना चाहता हूँ कि लास्ट एक ईयर में ये शेयर एक ही जगह पे 800 टू 900, 900 टू 1000, ये 200 प्राइस के रेंज में कंटिन्यूसली कंसोलिडेट कर रहा है। अगर हम इसका मैक्सिमम चार्ट देखें तो या ये multibagger रिटर्न से देखो कितना रिटर्न है, आप यहाँ पे देख सकते हो कि 5000% रिटर्न, मतलब अगर कोई कंपनी आपको 5000% रिटर्न दे रहा है और अगर आपका एफडी आपको six to seven percent return दे रहा है तो आपको भी सोचना पड़ेगा कि आपको क्या बाय करना है। अगर आपको एफडी बाय करना है और आपको इस जैसे शेयर में इन्वेस्टमेंट करना है तो, तो मैं शेयर का नाम बताना चाहता हूँ। शेयर का नाम है tata chemicals. तो सबसे पहले मैंने क्या किया, गूगल पे जाके सर्च किया कि tata chemical एक्चुअली करती क्या है। हमें भी पता है tata chemical बैटरी बनाते हैं, बट बैटरी क्या बनाते हैं, क्योंकि बैटरी का हर प्रोडक्ट हर कोई दूसरा कंपनी बनाती है, हर चीज़ tata chemical नहीं बनाएगी। तो जब मैंने सर्च किया कि tata chemical करता क्या है तो मुझे सबसे पहले पता चला कि this is the world third largest producer of the soda ash with manufacturing facilities in United Kingdom, India, Kenya and United States. तो आप बोलेंगे कि ये सोडा ऐश क्या होता है, मुझे भी पता नहीं था कि ये सोडा ऐश क्या होता है। तो मैंने उसके बाद क्या किया, तो मैंने गूगल पे सर्च किया कि यूज़ ऑफ सोडा ऐश क्या होता है। देन उसके बाद मुझे पता चला कि जो सोडा ऐश है वो बेसिकली एल्यूमिना प्रोडक्ट्स है उसके लिए यूज़ करते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे important thing, importantly it is, एक second, importantly it is use in the manufacturing of the lithium carbonate using lithium ion batteries. तो आपको पता है जो lithium ion बैटरीज है वो सबसे ज़्यादा कहाँ यूज़ होती है, दैट इज़ इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में। और आप देख सकते हैं use in extensive electric power plant and other mobile devices. तो इसलिए tata chemical को एज अ battery stocks कहा जाता है क्योंकि वो सोडा ऐश बनाते हैं और जो यहाँ पे यूज़ हो सकता है। टाटा कंपनी बैटरी नहीं बनाती डायरेक्ट, टाटा कंपनी उसमें लगने वाला जो सोडा ऐश है वो बनाती है। अगर आप tata chemical की मार्केट कैप देखें तो ओनली 24,000 करोड़। सच्ची बताओ मुझे भी पता नहीं था कि बस इतना सा मार्केट कैप है। 24,000 करोड़ बहुत नॉमिनल होता है। तो ऑफकोर्स आपके लिए वीडियो बनाते समय मुझे भी पता चल गया कि इसका मार्केट का बस इतना सा है। अगर हम लोग देखें करंट प्राइस 929 और हाई उसका 1215 है। तो या, अ, ऑलमोस्ट ट्वेंटी या थर्टी परसेंट अपने हाई से नीचे है। अगर हम लोग देखें तो बुक वैल्यू सेवन फिफ्टी थ्री, मतलब बुक वैल्यू से बहुत थोड़ा सा ज़्यादा ही वो करंट प्राइस है उसका, तो बहुत अच्छी वैल्यू है ये किसी भी स्टॉक के लिए। अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी देखते तो eight percent, return on capital employed देख सकते हैं तो eight point four percent. Definitely last one year से अगर कोई स्टॉक एक जगह पे कॉन्सोलेट कर रहा है तो उसका रिटर्न ऑन इक्विटी इतना ही होगा, बट लॉन्ग टर्म या definitely. डेप्ट टू इक्विटी रेशियो zero point three three which is very normal. अगर प्रमोटर होल्डिंग देखें तो थर्टी एट परसेंट। मेरा, मुझे डाउट है कि ये लास्ट बाकी का होल्डिंग किसके पास है, तो of course F I S and D S हो गए जो हम लोग बाद में लास्ट में आपको देखेंगे वीडियो में। अगर हम इंडस्ट्री स्टॉक का पी देखें ट्वेल्व परसेंट, इंडस्ट्री का पी देखें ट्वेंटी सिक्स परसेंट, मतलब अपने इंडस्ट्री पी के हाफ प्राइस पे कार अभी जो शेयर है वो ट्रेड हो रहा है। अगर हम लोग उसके क्वार्टर वाइज सेल्स में देखें तो हम रिसेंटली परफॉर्मेंस देंगे, ज़्यादा ओल्ड नहीं देखेंगे क्योंकि पहले बात अलग थी, इंडिया इतने ग्रोथ पे फोकस नहीं करती, बट करंटली जो इंडिया अपने ग्रोथ पे, अपने ईवीज पे, अपने इंफ्रा पे जो फोकस कर रहे हैं, वहाँ से ये शेयर हमें देखने चाहिए। या तो अगर हम क्वार्टर वाइज रिजल्ट देखें तो लास्ट सितंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी में टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का सेल्स था, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में थ्री थाउजेंड का था और ये सितंबर में फोर थाउजेंड करोड़ का। अगर प्रॉफिट देखें three eighty six, five zero one and nine twenty, continuously profit increase हो रहा है। ऑफकोर्स जून से, जून का जो क्वार्टर थे उससे थोड़ा सा प्रॉफिट कम हुआ है क्योंकि डेफिनेटली जो रॉ मटेरियल का प्राइस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया था इसकी वजह से। अगर हम लोग उनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो continuously maintain twenty to twenty five percent, that is very very good thing for any stock to maintain their operating profit margin. अगर हम लोग प्रमोटर होल्डिंग्स की बात करें तो मैं जैसे बोला आपको, आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग कांस्टेंट है काफ़ी सारे क्वार्टर्स से, विच इज़ ऑलमोस्ट थर्टी एट परसेंट. अगर हम लोग एफ आई एस की बात कर रहे हैं तो फोर्टीन परसेंट, अगर हम लोग डी आई एस की बात करें तो नाइनटीन परसेंट, और हम लोग अगर रिटेल की बात करें तो ट्वेंटी, ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट परसेंट। तो तकरीबन seventy five seventy eight holding is in good hand. तो या this is share the as this is share for the actual long term. अगर हम, हम ही हम फंडामेंटल डिटेल्स देख दिए हैं हम लोग ने, तो अगर फंडामेंटली डिसाइड करें तो या डेफिनेटली शेयर का जो फ्यूचर प्लान है, जो बैटरी बनाएगी, for that it is the best stock you can consider. Tata chemical बहुत बहुत साल, एक साल से कॉन्सोलिडेट कर रहा है, तो आप ये पॉइंट पे भी उसको बाय कर सकता हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आए, और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।